नमस्कार दोस्तों उमीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे इस वीडियो में हम आप के लिए लेकर आए हैं एक और हिस्टोरिकल टोपिक भारत पर शकों का आकर्मन भारत पर शकों का आकर्मन प्रथम शिताबदी इशापुरु में पस्ची मोत्र में शक जाती ने आकर्मन किया था उसको कहा जाता है प्रथम शिताबदी में गी आकर्मन शुरू हुए थे चीनी प्रमानों के अनुसार हुंगनु यानी हनु ने हनु जाती ने यूची जाती पर हमला किया था तो यूची जाती ने पश्चिम की और पलायन करना शुरू कर दिया और वहां रहने वाली शक जाती को दक्षिन की और खदेड दिया पतंजली के महाभाश्य के अनुसार इन्हें सदूर उत्र पश्चिम सीमा पर यवनों के साथ रहने वाला बताया है लेकिन इस बात पर मतभेद है सभी इतिहासकार इस बात पर सहमत नहीं है कुछ इतिहासकार मानते हैं कि पश्चिम उत्रभाग में गांधार्म और गांधार में यवनों के कार्ण ये ठहर ना सके और बोलन घाटी पार करके भारत में आये थे तत पश्चात, पुष्ट कलावती और तक्षीलाग पर इन्होंने अधिकार कर लिया था और वहां से यव सकों ने स्थापना की थी सक समराज्य की, 72 इसापुरों में सकों के प्रतापी नेता मुआउस उत्तर पश्चिम परदेश का साशक बनता है, उसने महराजा धिराज की उपादी धान की थी जो कि उसकी मुद्राओं पर अंकित है, वहां से हमें ये पता चलता है, तो सबसे पहला कोशन यही आता है कि शक कौन थे, कहां से आये थे, तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं, शक प्राचिन मध्य एशिया में रहने वाली सिक्ती लोगों की एक जनजाती थी, या फिर जनजातियों का समहुधा, सक मूलते आरिये थे, इनकी सही नसल की पहचान करना कटिन रहा है क्योंकि प्राचिन भारतिय, इरानी, युनानी और चीनी श्रोतों में इनका अलग-अलग वर्णन दिया गया है, अधिकतर इतिहासकार मानते हैं कि सभी सक सिकीती थे, लेकिन सभी सिकीती सक नहीं थे, यानि जो सक है, वो सिकीती समुधाय के अंदर आते थे, उसका कुछ हिस्सा थे, या फिर उसकी किसी जाती का नाम है शक, जैसे हिंदूों में आगे कई उपचातियां हमें देखनों को मिल जाती हैं, उसी तरह सकीती समुधाय में शक नाम की जाती थी, सिती की विशव का एक भाग होने के नाते, प्राचिन इरानी भाशा परिवार की ब कर्मन पर गहरा परभाव रहा है, शकों का भारत के इतिहास में गहरा असर पड़ा है, क्योंकि यह यूएच ही लोगों के दबाव में भारतिय उपमाद्वीप में घुस आये थे, उन्होंने यहां आकर एक बड़ा समराज्य स्थापित किया, आधुनिक भारती रास्टिय केलेंडर शक समवत कहलाता है, तो इससे हम पता लगा सकते हैं कि इन्होंने कितना बड़ा समराज्य स्थापित किया होगा, बहुत से इतिहास कार इनके दक्षिन एशियाई समराज्य को शकास्तान कहने लगे थे, जिसमें पंजाब, हर्याना, राजस्थान, गुजरात, सि लेबर, पुष्टू नखवा और अफगानिस्तान सामिल है, तो इतना बड़ा समराज्य पर शकों का शाषन हुआ करता था, मुवास ने 72 इसापुरू में शाषन करना आरंब किया, उसने अपने समराज्य का विस्तार करके शकों को शक्तिशाली बनाना आरंब किया था, उ चत्रपों के न्युक्ति उसने तक्षिला, मथुरा, महाराष्टर, उजेन में शाषन करने के लिए की थी, लेकिन कालांतर में ये चत्रप सवतंतर हो गए, शक विदेशी समझे जाते थे, लेकिन उन्होंने शेव मत को स्विकार कर लिया था, वो भगवान शीव के अन्या राजे मिलते हैं, जो कि उत्र पश्चिम में तक्षिला, पूरू में मथुरा, पश्चिम में उजेन, और दक्षिन में नासिक महारास्टरा में हमें ये राजे मिलते हैं, तक्षिला के सकों की अगर हम बात करें, इसे सकों की मूल शाखा कहा जाता है, या फिर माना जाता ह मौस इस वंश के सबसे प्राशिंतम राजा थे जिन्होंने इस वंश की स्थापना की थी जिसके सिक्के हमें उपलब्द मिलते हैं जिन पर खरोष्टी लीपी में राजा तीराज महान लिखा हुआ है इसके उत्रादिकारी एजेज प्रथम एजेज दुईतिय थे जिनकी जानकारी हमें केवल शिक्कों में ही मिलती हैं अंत में इंडो पार्थियन राजा गोडो फरनीज इस वंस का अंत कर देते हैं गोडो फरनीज के इतिहास के बारे में इंडो पार्थन आकरमन के बारे में नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में जानेंगे अब जान लेते हैं मतुरा के सकों के बारे में मतुरा से प्राप्त सिंग शिर्च लेख से हमें राजुल और सोडवाल राजाओं का उलेख मिलता है इन दोनों को महाचतरप कहा गया है इस वंच की सवतंतरता कनीशक के राज़पाल में समाप्त हो गई थी यानि की समराट कनीशक ने इस समराज्य को मतुरा के सकों को समाप्त कर दिया था और इस राज्य को अपने अधिन कर लिया था जब महाचतरप खरपलानवे चतरप बंस पर ने कनीशक की अधिनता स्विकार की तो मतुरा के सक शमाप्त हो गई इसके अलावा नासिक के सकों की अगर हम बात करें, यहां के दो शाशक भूमक तथा नरपान का उलेख मिलता है, नहपान इश्रवंश का सक्तिशाली राजा हुआ है, जिसके राज्य में राजस्थान, गुजरात, पश्चिमी, मालवा, उत्री कौन और नासिक वे पूना के इलाके शामिल थे उसके समराज्य में, नासिक गूहा अभिलेक से हमें इसकी जानकारी प्राप्त होती है, नहपान की राजधानी मिननगर थी, इस वंच का पतन गोत्मी पूत्र शाथ करनी द्वारा किया गया था, सत्वाहनों के समय में यह नासिक के शक समाप्त हो गए थ छिन्हें उजेन के शकों के नाम से जाना जाता है, इस राजधी की स्थापना चेस्टन ने की थी, इसकी मुदराओं पर चेत्य प्रतीग मिलता है, समभवते उसने बोध्रम अपनाया था, रुदरदमन इस वंच का प्रसीद साशक हुआ है, जिसे जुनागड अभिलेक से हमें ये जानकारी मिलती है इन सब की जानकारी हमें जुनागर अभी लेक से पराप्त होती है उसने नेक सफलताएं अर्जित की थी दक्षिना पत्थ पती शात करणी को युद में दो बार हराया था जो की सात्वाहन वंच के शाशक हुए हैं, महान शाशक हुए हैं, उनको दो बार हराया था उसने सिंधु सोवीर का प्रदेश भी जीत लिया था, उसने सुदर्शन जील का जी जागरन करवाया था गुप्त वंच के समय में इस वंच का अंत हो गया था यानि की गुप्त वंच के राजा विक्रमा दित्य ने शकों का नाश कर दिया था, उजेन के शकों को समाप्त कर दिया था और उसी के बाद विक्रमा दित्य की उपाधी भी मिलती है चंदर गुप्त वीत्य को माल्वा जनन ने विक्रमादित्य के नेतरीतव में माल्वा से सकों का राज्यसमाप्द कर दिया था इस विज़े के समारक रोप में विक्रम सम्मद का प्रचलन आuardमभ हुआ था तो आज जो आज भी हिंदु धार्मिक कारियों में महत्व रखता है विक्रम सम्वत के अधार پर हिंदु धार में कारिय हुआ करते है शकों के अन्य राज्जों का नाश भी चंदर गुप्ट द्वित्य ने किया था जिसकी वज़े से उन्हें सकारी विक्रम दित्य की उपाध ही प्राप्त हुई थी गुप्त वंच के महान शाशक हुए है इनके बारे में हम विस्तार पूर्वक अलरेडी पढ़ चुके हैं तो अगर आपने वीडियो नहीं देखी है चैनल पर वीडियो अलरेडी उपलब्द है डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा दोनों वीडियो का अगर आप इन्हें देखना चाहें तो चंदरगुप दवीत्या ने शकों का पूरी तरह से नास कर दिया था पूरी तरह से भारतिया उकमादवीब से समाप्त कर दिया था उजेन और मालवा के शकों का इसके बाद एक चत्र राज्य की स्थापना की थी शकों को भी अन्य विदेशी जातियों की भाती भारतिया समाज में आतम साथ होना पड़ा भारतिया समाज में घुल मिलकर लुप्त हो गए शकों की प्रारंभिक विजों का सक सम्वंत आज भी प्रचलित है जिससे हमें पता चलता है कि सकों का समराज्य काफी विशाल समराज्य हुआ करता था तो दोस्तो आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जै हिंद जै भारत नमश्कार दोस्तो